दोस्तों यदि आप thumbnail बनाना चाहते हो इफेक्ट के साथ, जैसे कि आप देख सकते हो कि thumbnail कितने इफेक्ट पीएनजी के साथ तैयार किया गया है। यदि आप मेरा भी चैनल ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो कि मैंने कितने इफेक्ट के साथ बनाया है। अगर आप भी इसी तरह का thumbnail बनाना चाहते हो तो आपको इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। दोस्तों यदि आपने इस चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो thumbnail बनाने के लिए आपको pixellab एप्लीकेशन को यूज करना है, क्योंकि मैं भी इसी एप्लीकेशन को यूज करता हूँ। इस एप्लीकेशन को आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों आप जैसे ही pixellab एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, दोस्तों youtube thumbnail बनाने के लिए आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। फिर इसके बाद आपको इमेज साइज पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको कस्टम पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको youtube thumbnail पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब ये आपके सामने youtube thumbnail size है। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, इस टेक्स्ट को डिलीट कर देना ऊपर से। फिर इसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको thumbnail बनाने के लिए दो ऑप्शन मिलते हैं, एक कलर एक ग्रेडियंट का। तो दोस्तों कलर पर आप जो क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे कलर दिए हुए हैं, लेकिन इस पर आप एक ही कलर का thumbnail बना सकते हो। यदि आपको इन कलर्स में कोई कलर नहीं पसंद है तो आपको कोई दूसरा कलर लगाना चाहते हो तो उसके लिए आपको नीचे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ से आपको कोई भी अपना एक कलर सेलेक्ट कर लेना है। इसको आपको थोड़ा सा आगे पीछे कर लेना है। फिर इसके बाद आपको को ओके कर देना है। तो दोस्तों यदि आप दो कलर का thumbnail बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको ग्रेडियंट पर आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों आप नीचे देख सकते हो कुछ कलर मैंने पहले से बनाए हैं जो कि दो कलर के हैं। दोस्तों दो कलर का thumbnail बनाने के लिए आपको नीचे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। और साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत सारे इफेक्ट आपको ऊपर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो इफेक्ट पसंद हो आपको उस इफेक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने ये इफेक्ट को सिलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों आप यहाँ पर भी दो कलर ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो कलर है ये ऊपर वाला कलर है और यहाँ पे जो कलर आपको देखने को मिल रहा है ये नीचे वाला कलर है। दोस्तों आपको कौन सा कलर किधर रखना है यहीं से सेट करना है। दोस्तों उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। फिर इसके बाद आपको नीचे कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको यहीं से आपको आपको कलर सेलेक्ट कर लेना है, कौन सा कलर किधर रखना है। इसके बाद आपको नीचे वाले का भी कलर सेट करना है, तो उसके लिए आपको दोस्तों नीचे वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। फिर इसके बाद आपको कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों मैंने दो कलर का बैकग्राउंड बना लिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको इफेक्ट या पीएनजी डालना है तो उसके लिए आपको एक नीचे ट्रांसपेरेंट का ऑप्शन, तो उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से क्या करना है, आपको कोई पीएनजी तैयार कर लेना है। तो आप जैसे ही ट्रांसपेरेंट पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। फिर इसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फिर इसके बाद आपको ड्रा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम पीएनजी बनाने के लिए कलर को वाइट सेलेक्ट करेंगे। फिर इसके बाद थोड़ा नीचे करेंगे। फिर इसके बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा फिल इनसाइड, आपको इसको इनेबल कर देना है। फिर इसके बाद आपको फिर इसके बाद आपको जिस तरह का पीएनजी बनाना हो आपको हिलाते हुए आपको उसको बना लेना है। फिर इसके बाद आपको पीएनजी को सेव कर देना है।
फिर इसके बाद आपको इस पीएनजी को सेव कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आपको पीएनजी को अल्ट्रा में सेव करने के लिए आपको कस्टम पे क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको अल्ट्रा पे क्लिक कर देना है। फिर इसको आपको सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपको इस पीएनजी को हटा देना है और फिर दोबारा अपने कलर को बैकग्राउंड को ओपन कर लेना है। फिर इसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको इंपोर्ट पर क्लिक करना है। फिर आपको पीएनजी वाला इफेक्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर इसके बाद आपको अपने हिसाब से इसे सेट कर लेना है। फिर आपको इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। फिर इसके बाद आपको इस इफेक्ट को लॉक कर देना है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और इसको ताले पे क्लिक कर देना है। इससे आपका इफेक्ट हिलेगा नहीं। दोस्तों यदि आपको एक और पीएनजी देना है तो उसके लिए आपको सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। फिर इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर इमेज या लोगो लगाने के लिए आपको एक और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उसका नाम है इमेज डाउनलोड। तो उसको आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, इस एप्लीकेशन का नाम है। फिर इसके बाद आपको ओपन करना है इस एप्लीकेशन को। दोस्तों इस एप्लीकेशन से कोई भी आप पीएनजी या कोई इफेक्ट या फोटो डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों यहाँ पर thumbnail बनाने के लिए हम यहाँ से यूट्यूब का लोगो निकालेंगे। एप्लीकेशन से आप कोई भी पीएनजी निकाल सकते हो। फिर इसके बाद आपको सेव कर लेना है। फिर इसके बाद आपको बैक कर देना है और फिर आपको अपना फिर इसके बाद आपको pixellab एप्लीकेशन को ओपन करना है और फिर इसके बाद आपको इंपोर्ट पे जाना है। फिर इसके बाद आपको यूट्यूब का लोगो ओपन कर लेना है और फिर इसे अपने हिसाब से सेट कर लेना है। इसे क्रॉप करके छोटा कर लेना है और थोड़ा सा इसे साइड में एरो पर क्लिक करके इसे रोटेट कर लेना है, थोड़ा सा इसे रोटेट कर लेना है। फिर इसके बाद यदि आप thumbnail में फ़ोटो लगाना चाहते हो तो उसके लिए आपको इंपोर्ट पे फिर से क्लिक करना होगा और यहाँ से अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है जिस फ़ोटो को आप लगाना चाहते हो। फिर दोस्तों अपनी फ़ोटो को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। आपको क्रॉप कर लेना अपने हिसाब से फ़ोटो को। तो दोस्तों हमने अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको फ़ोटो को अपने हिसाब से सेट कर लेना है।
फिर इसके बाद आपको टेक्स्ट लिखने के लिए आपको ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फिर इसके बाद आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फिर इसके बाद आपको पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर लिख लेते हैं यूट्यूब। फिर इसके बाद इस टेक्स्ट को बेहतरीन दिखाने के लिए आपको बाद आपको उसको बोल्ड कर देना है, आपको ओके कर देना है। फिर इसके बाद आपको साइज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर अपने टेक्स्ट को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। दोस्तों इस टेक्स्ट को और भी अच्छा दिखाने के लिए आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा खिसकाएंगे, फिर इसके बाद आपको स्ट्रोक पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको उसे इनेबल कर देना है। फिर इसके बाद आपको ओके कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो पहले से बहुत ही बेहतरीन लग रहा है दिखने में। इसके बाद आपको दोबारा टेक्स्ट लिखने के लिए आपको दोबारा टेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर हम लिख लेते हैं चैनल। फिर इसके बाद आपको इस टेक्स्ट का कलर चेंज करने के लिए आपको कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद अपने टेक्स्ट को स्टाइलिश दिखाने के लिए आपको दोबारा से स्टाइल पर क्लिक करना है। तो साइज़ को सेट करने के लिए आपको साइज़ पर क्लिक करना है और इसे अपने हिसाब से आगे पीछे करके इसे बड़ा कर लेना है। फिर इसके बाद आपको ओके कर देना है। दोस्तों इस टेक्स्ट को और बेहतरीन करने के लिए आपको दोबारा से स्ट्रोक पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको इनेबल कर देना है। आपको जिस कलर का शैडो पसंद हो आप उस कलर का शैडो लगा सकते हैं। दोस्तों यदि अपने टेक्स्ट को और भी स्टाइलिश दिखाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो टेक्स्ट आपको पसंद है आप उस टेक्स्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर इसके बाद आपको हिंदी में अगर लिखना है दोबारा से टेक्स्ट पर जाना है। फिर दोस्तों फिर इसके बाद आपने टेक्स्ट को हिंदी से लिखने के बाद आपको इस साइज़ को फिर से बड़ा कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह से आप thumbnail बना सकते हो। यदि आपको वीडियो मेरा पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।